हेलो एवरीवन, मैं doctor Meenal Dhabalia, gynaecologist, infertility consultant and laparoscopic surgeon. आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ miscarriage, spontaneous abortion और गर्भपात के बारे में। ये क्यों होता है, इसके कॉजेज़ क्या है? सबसे इम्पॉर्टेंट कॉज और नंबर वन कॉज है जेनेटिक और क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज़। और ये कैसे होता है? pregnancy का स्टार्ट होता है तो एग का जब फर्टिलाइजेशन होता है एंड then वो फॉर्म एक एम्ब्रियो करता है, और जब एम्ब्रियो से वो बच्चे तक जाता है तो ये प्रोसेस होता है मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन का। ये मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के प्रोसेस में कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एक आध क्रोमोसोम डिलीट हो जाए या एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम ऐड हो जाए, या कभी-कभी जीन्स एक जगह से जाकर दूसरी जगह डिसलोकेट हो सकती है, जिसे हम जेनेटिक म्यूटेशंस कहते हैं। ये जेनेटिक म्यूटेशंस की वजह से pregnancy एक लिमिट से ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाती है और इस टाइप की pregnancy miscarriage में लैंड हो जाती है। इसको छोड़कर जो दूसरे रीजंस होते हैं, जिसे हम कहते हैं मैटरनल रीज़न, अगर माँ में, मदर में कुछ प्रॉब्लम है पेशेंट में, जैसा उन्हें कोई बीमारी है लाइक हाइपरटेंशन है या Diabetes है, हाइपरटेंशन है जो काफ़ी ज़्यादा अनकंट्रोल है, Diabetes का वो मेडिसिन नहीं ले पा रहे हैं, ये नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से उनके शुगर लेवल बहुत ज़्यादा इरेगुलर रहते हैं, या फिर थायराइड है जो बहुत ज़्यादा कम है या ज़्यादा है, या ऑटो इम्यून डिसीजेज़ है, ये सब भी की वजह से भी miscarriage का होना बहुत ज़्यादा पॉसिबल होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि यूट्रस में कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ हम जिन्हें कहते हैं कि यूट्रस में एक सेप्टम रहता है जिसे कहते हैं यूट्रस में पर्दा है, या यूट्रस लिटरली दो में डिवाइड होके रहती है जिसे हम बाइकॉर्निएट यूट्रस कहते हैं। इन टाइप की यूट्रस में भी थोड़े miscarriage के चांसेस बढ़ जाते हैं, because implantation अगर सेप्टम पे हो गया तो उसे एडिक्वेट न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है और कभी-कभी pregnancy को बढ़ने के लिए भी जगह नहीं मिलती है, तो ये वाले स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ भी pregnancy miscarriage में ले जाती है आपको। एक और चीज़ होती है जिसकी वजह से miscarriage काफ़ी कॉमन है, जिसे हम कहते हैं सर्वाइकल इनकॉम्पिटेंस। इसमें ये होता है कि थ्री मंथ के बाद यूट्रस का जो ओपनिंग है वो धीरे-धीरे ओपन होने लग जाता है, वो pregnancy को अंदर नहीं रख पाता है, जिसकी वजह से pregnancy एबॉर्ट हो जाती है। ऐसे केसेस में आपका डॉक्टर से अर्ली pregnancy में मिलना ज़रूरी है ताकि वो टाइमली उसको डायग्नोस करे, और अगर उन्हें लग रहा है कि ओपनिंग हो रहा है तो वो उसको स्टिच ले सकते हैं, जिसे हम कहते हैं सर्वाइकल सर्कलाज। और अगर इस एक pregnancy इस वजह से पेशेंट को miscarriage होता है तो नेक्स्ट pregnancy में इवन if उन्हें ओपनिंग नहीं हुआ है तो भी as a precautionary measure doctor advice करते हैं कि आप आपकी सर्वाइकल यूट्रस के माउथ का स्टिच ले लें या सर्वाइकल सर्कलाज ले लें, जिसकी वजह से miscarriage के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। तो आपके लिए ज़रूरी है कि जब आप आपकी pregnancy को प्लान करें उससे at least three to four month before आपके डॉक्टर को मिले। आपके डॉक्टर इन्वेस्टिगेट करते हैं, अगर आपको कोई सिस्टमिक डिसीज़ है लाइक ब्लड प्रेशर है या Diabetes है तो उनका कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है बिफोर आप pregnancy के लिए प्लान करें। अगर आपकी यूट्रस में कोई सेप्टम है तो सेप्टोप्लास्टी, हिस्टेरोस्कोपी एक सिंपल प्रोसेस है जिससे स्मॉल एनेस्थीसिया में आप सेप्टम को निकाल सकते हैं और आपकी यूट्राइन कैविटी नॉर्मल हो सकती है। अगर आप स्मोकर हैं तो आपको smoking को अवॉइड करना है। Drug, smoking and alcohol pregnancy को miscarriage की तरफ ले जाते हैं, इस, इसलिए आपको उससे दूर रहना है। कभी-कभी सिंपल मेजर लाइक पेशेंट को काफ़ी एनीमिया होता है, उनका हीमोग्लोबिन लेवल काफ़ी कम रहते हैं, वो भी आपके miscarriage को के चांसेस को बढ़ा देता है। तो इसलिए अगर आपको एक बार miscarriage हो चुका है या आपको pregnancy प्लान करना है तो पहले डॉक्टर से मिलिए, अपनी इन्वेस्टिगेशन करिए, प्री नेटल विटामिन्स चालू करिए और डॉक्टर की सलाह के बाद pregnancy के लिए ट्राई करिए। I am sure अगर आप प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करेंगे तो नेक्स्ट pregnancy आपकी एक नॉर्मल और हेल्दी pregnancy होगी। Thank you for watching. Do like, share and subscribe.